अरे भाई, दही बड़ा कौन नहीं खाना चाहता? तो आज की रेसिपी में लेकर आए हैं दही बड़ा बिल्कुल देसी अंदाज में। उसके लिए आपको पुराने ज़माने में चलना होगा, पुराने टाइम में। तो चलिए, पर उससे पहले आप मेरे वीडियो को
इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ढेर सारा प्यार दें। तो चलिए।
दही बड़ा बनाने के लिए हम ले रहे ढाई सौ ग्राम उड़द दाल, जो कि हमने एक रात पहले से ही भिगो के रखे थे और अच्छे तरीके से ये भीग चुके हैं और मतलब अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। और एक चम्मच ना हम मेथी लिए हुए, मेथी को भी हमने भिगो दिया था एक घंटे पहले। बस मेथी ना क्या करता है कि हमारी जो गैस्ट्रिक होती है ना, वो प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाता है कि अगर आप दही बड़ा खा रहे हैं तो आपको ऑयली अगर आपके लिए बहुत ज़्यादा हैवी हो जा रहा है तो आप उससे पहले ना एक चम्मच मेथी डाल दें, वो प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी चुटकी बजाते ही। तो दोनों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद ना इसे बहुत ही बढ़िया से एक काम करना, या तो आप सिलबट्टे का यूज़ कर सकते हैं या तो आप इसको मिक्सी में अच्छे तरीके से पीस करना, बिल्कुल पेस्ट बना लें। पेस्ट बनाकर आप रख दें दस मिनट के लिए रेस्ट टाइमिंग पे। और उसके बाद काली जो मरीच होती है उसको भी आप खलबट्टे की मदद से ना, या आप चाहे तो मिक्सी का भी यूज़ कर सकते हैं, उसको थोड़ा सा ना क्रश कर दीजिए, हल्का सा कूट कर बस। तो बिल्कुल इस तरीके से करना है, ये कंप्लीट हो गया। और आपको जीरा और धनिया दोनों को रोस्ट करके एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। अगर पाउडर आप नहीं बनाते हैं तो नॉर्मल थोड़ा सा दरदरा करते बहुत ही बढ़िया होगा। हमने फटाफट से कढ़ाई को रख दिया था और उसके ऊपर सरसों का तेल डाल देंगे, क्योंकि हम हमारे पास टाइम बिल्कुल कम है। आपको फटाफट से हम चाहते हैं कि रेसिपी आप तक पहुंचे, अब यूँ फटाफट से बनाना शुरू कर दें। तो हम काली मिर्च को इस पेस्ट में जो हमने उड़द दाल का पेस्ट बनाया था उसमें मिला देंगे और स्वाद अनुसार आप इसमें नमक डालें। नमक का कोई मैं आपको मेजरमेंट नहीं बताऊंगा, क्योंकि आपकी टेस्ट आपके ऊपर डिपेंड करती है, आपको कितना सॉल्टी पसंद है या आप सॉल्टी नहीं पसंद करना चाहते तो अच्छी तरीके से आपके ऊपर डिपेंड करता है आप सॉल्ट डालें या ना डालें। मैंने सॉल्ट डाला था, आपका आप देख लें। तो अच्छे से सॉल्ट मिला के ब्लैक पेपर का जो भूखा हुआ था उसको भी डाल के अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद ना इसको अच्छे से फेंट ले बढ़िया से तरीके से, क्योंकि नमक जो है हर कोने में इसके चले जाना चाहिए। तो अच्छे तरीके से हो गया है। तो अब क्या करना है हमें कि जो इसके लिए जो भिगोएंगे हम, जिसमें डिप करेंगे बड़े को, उसके लिए हमें चाहिए दही। दही आप देसी दही भी ले सकते हैं, हमने देसी दही लिए है, जो गांव में मिलती है वही हमने दही लिया है। तो जो हमने रोस्ट किया था पाउडर को उसके अंदर डाल देंगे, स्वाद अनुसार इसमें भी नमक डाल देंगे। आप दो बात का ध्यान रखें, आपके बड़े में भी नमक है और आपके दही में भी नमक जाएंगे, तो याद रखिए दोनों क्वांटिटी एकदम सिमिलर होना चाहिए कि दोनों कॉम्बो मिल के एक टेस्ट बन जाए, ठीक है। अच्छे तरीके से मिला देंगे और जो दही है ना, दही को बिल्कुल पतला रखेंगे एकदम। हमारे गांव में उसको माठा कहते हैं, आपके साइड में क्या कहते हैं मुझे नहीं मालूम। दही को एकदम पतला रखेंगे और गर्मा गर्म सरसों के तेल में बड़े को छोटे छोटे पीस करके डीप करेंगे, ठीक है।
तो हल्के हल्के पीस अगर आप उसके अंदर डालेंगे गोल गोल आप गिराएंगे, अपने आप वो तुरंत कड़क बन जाएगा। और जैसे एक साइड से हल्का सा गोल्डन हो जाए ना तो तुरंत दूसरी साइड उसको पलट दें और अच्छे से छानें। और किसी भी चीज़ से अगर आपके पास स्वेटर बिनने वाले जो पिन होते हैं ना, आप उसकी मदद से भी इसमें छोटे छोटे छेदे कर सकते हैं। उससे क्या होगा ना कि जो ऑयल है बहुत आसानी से अंदर जाके उसको अच्छे से क्रिस्पी करेगा, पकाएगा भी। और जब आप इसको दही के अंदर जब आप डीप करेंगे तो अंदर तक से जूसी होगा, बहुत ही बढ़िया तरीके से अंदर तक से पूरा रस भर, रस भर जाएगा इसका दही का, और बहुत बढ़िया लगेगा, ठीक है। तो इस तरीके इसलिए हम इसको छेदे करते हैं। तो आप देखें ऐसे बड़े को छेदे करने वाले भी मार्केट में लोहे मिल जाते हैं, रेड मिल जाता है। अगर आपके पास ना हो तो आप स्वेटर बिनने वाले जो पिन होते हैं उससे अभी आप कर सकते हैं। हमारे बड़े बन के बिल्कुल तैयार है। तो फटाफट से हम इसको साइड निकालेंगे और तुरंत गर्मा गर्म ना इसे हम डायरेक्टली दही के अंदर डिप कर देंगे। उससे क्या होगा, जब गर्मा गर्म जाता है ना तो बहुत तेज़ी से जो दही है ना, दही के पानी को अंदर एब्जॉर्ब करता है और बहुत तेज़ी से सॉफ्ट होता है। तो उससे पहले आप थोड़ा सा इसको ऐसे दबा लें मुट्ठी में, और दबाने के बाद आप दही के अंदर डाल दें। बिल्कुल ये प्रोसेस मुझे बिल्कुल नहीं करने आ रहा था, इसलिए मैंने मम्मी का हेल्प ले लिया, ठीक है, क्योंकि मम्मी हमारे पुराने टाइम से ही बनाते आ रही हैं तो उनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है इस मामले में। तो इस तरीके से आप डिबो के रख देंगे और 10 से 15 मिनट बाद आप उसको सर्व कीजिए। सर्व करें, बहुत बढ़िया लगेगा। उसके ऊपर आप अच्छी तरीके से गार्निशिंग कर सकते हैं जैसे आपके मन है, या आप ऐसे भी खा सकते हैं। हम लोग तो बस इसके अंदर चीनी डालते थे और ये चम्मच चम्मच खाना शुरू कर देते थे, बहुत मज़ा आता था। तो इसके ऊपर थोड़ा सा खट्टी दही, जो हमने जिस दही में हमने डीप किया था वो दही डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा अच्छे तरीके से, तो थोड़ा देखने में भी सुंदर लगना चाहिए ना, क्योंकि सुंदर जब लगता है ना तो खाने का एक्साइटमेंट जो होता है ना बढ़ जाता है। और उसके ऊपर आप थोड़ी सी मीठी दही डाल दीजिए, दही में चीनी घोलिए बहुत ज़्यादा और अच्छे से मिला के इसके ऊपर थोड़ा डाल दिए और थोड़ा सा आप प्याज चॉप किया हुआ प्याज डाल दें अच्छे तरीके से, प्याज डाल दे, थोड़ा सा कुकुम्बर डाल दे, क्योंकि कुकुम्बर आपके पास हो कुकुम्बर डाल दे, या आम के मौसम में ना आपको कच्चे आम मिल जाते हैं, छोटे छोटे पीस करके उसको भी डाल सकते हैं, खट्टे खट्टे लगते हैं, बहुत बढ़िया लगता है। तो हम मैंने कुकुम्बर यूज़ किया है क्योंकि आम मुझे उतना पसंद नहीं आता, तो मैंने कुकुम्बर यूज़ किया है। और उसके ऊपर थोड़ा सा मीठी दही और डाल दे अच्छी तरीके से, और इसके ऊपर अनार के दाने डाल देंगे तो इतना खूबसूरत दिखता है ना, इतना प्यारा सा लुक आता है इसका कि आप सच में कहेंगे कि आप किसी 5 स्टार होटल में बैठ के ऑर्डर किए हुए हैं, इतना अच्छा लुक आता है। तो अच्छी तरीके से डालें, थोड़ा सा प्लेट में गार्निशिंग कर दे और थोड़ा सा उसके ऊपर जो हमने पाउडर बनाया था धनिया और जीरा का, वो पाउडर से थोड़ा सा गार्निशिंग कर देंगे और थोड़े से कोरिएंडर लीव से गार्निशिंग कर देंगे। और बिल्कुल सच बता रहा, आप लुक देखिए इसका, इतना बढ़िया, इतना फैंटेस्टिक बना हुआ है ना कि आपके मुंह में आपको देख के पानी आ जाएगा। तो इसको अच्छे तरीके से आप बनाएं, अच्छे तरीके से खाएं और हाँ, मुझे शेयर करें, कमेंट करें और बताएं। शेयर में ये करना है आपको कि मेरे वीडियो को ना आप शेयर करें, ठीक है, अपने दोस्तों के पास, क्योंकि वो भी तो जाने। और फटाफट से मुझे कमेंट करके बताएं कि फटाफट से आप मुझे कमेंट करें और बताएं कि आपको आपकी दही वड़ा की रेसिपी कैसे लगी और आप अपना एक्सपीरियंस मुझे शेयर करें कि आपको दही वड़ा रेसिपी बनाकर कैसा फील हुआ और आपने किस तरीके से बनाया। और साथ में ही हम बनाए हैं एक रिफ्रेशिंग ड्रिंक जो कि काफ़ी अच्छी है, काफ़ी कूल है और इस गर्मी काफ़ी लोगों की काम आने वाली रिफ्रेशिंग ड्रिंक। अगर आपको मेरी ये वीडियो चाहिए हो रिफ्रेशिंग ड्रिंक की तो फटाफट से ना मुझे कमेंट करें और मैं कोशिश करूँगी आपको इस गर्मी में ये रिफ्रेशिंग ड्रिंक प्रोवाइड करूँ ताकि आपके दिमाग बिल्कुल शांत रहे और आपका दिन बिल्कुल ठंडक भरी जाए। तो फटाफट से मुझे कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बस इतनी ही चाहत है, और वीडियो को शेयर कर दे, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ, वो भी तो जाने कि हमारे पुराने टाइम में लोग कैसे खाते थे। तो चलिए हम मिलते हैं नई वीडियो के साथ नए तरीके से। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।